सोमवार को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने देश का बजट पेश किया। बजट को लेकर अब प्रतिक्रियाएँ भी सामने आने लगी हैं। कुरुक्षेत्र से BJP सांसद नायब सैनी ने बजट को लेकर हमारे सहयोगी वरुण गोयल से खास बातचीत की।
आम बजट के बाद कई तरह की प्रतिक्रियाएँ आ रही हैं। हमारे साथ कुरुक्षेत्र से भाजपा के सांसद नायब सैनी साहब जुड़ गए हैं। सैनी साहब, सरकार कह रही है कि बड़ा साहसिक बजट है, विपक्ष कह रहा है कि रोड मैप नहीं है इस बजट में।
देखिए, मैं आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी को मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा कि जिस प्रकार का उन्होंने इस कोरोना जैसे वैश्विक संकट के अंदर जब अनुकूल परिस्थितियाँ थी, ये इससे देश के अनुकूल बजट आया और इसके अंदर देश बड़ी मजबूती से आगे बढ़ेगा और विकास की गति को इस बजट ने रुकने नहीं दिया। आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी का बहुत बहुत उनको बधाई देता हूँ और उनको धन्यवाद करता हूँ कि ऐसा बजट उन्होंने दिया है जो देश के अनुकूल है।
जी, लेकिन सर, कृषि क्षेत्र को लेकर जो अभी मौजूदा परिस्थिति बनी हुई है हरियाणा में, हरियाणा पंजाब में और दिल्ली के बॉर्डर पे, क्या ये बजट जो उनकी चिंताएँ हैं या उनको दूर कर रहा है क्या?
देखिए, इस बजट के अंदर जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने और निर्मला सीतारमण जी ने जो कृषि के लिए इस बजट के अंदर प्रावधान किया है, जो पेट्रोल और डीजल के ऊपर सेस लगा करके एक अलग उसका काउंट बनाया है कि उसके इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर जो पैसा वो खर्च होगा वो किसान के जीवन के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली वो लेकर के आएगा। क्योंकि आज तक ये किसी भी आ, सरकार ने शायद इसके ऊपर विचार नहीं किया जो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किसानों के हित में ये विचार किया है। इससे उनके जीवन में एक बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा और जो किसान लगातार मांग करता रहा है कि उसकी आय बढ़नी चाहिए, ये जो अलग काउंट बनाया है सेस का पैसा लगा करके इसके अंदर, ये उनकी आय बढ़ाने के अंदर एक सार्थक सिद्ध होगा। कृषि के ऊपर खर्च होने वाला जो ये बजट के अंदर प्रावधान किया है, इससे किसानों के जीवन में एक तब्दीली आएगी, किसान का जीवन इससे सुधरेगा।
एक आखिरी सवाल सर मेरा कि ये जो अभी दिल्ली के बॉर्डर पर हम परिस्थिति देख रहे हैं, आपको क्या लग रहा है हालात कब सामान्य होंगे?
देखिए, मुझे ये ऐसा लगता है क्योंकि इसके अंदर राजनीति चल रही है, पहले ये पर्दे के पीछे थी, अब वो पर्दे के सामने राजनीति आ गई है और राजनीतिक लोग केंद्र सरकार को अस्थिर करना चाहते हैं, विपक्षी दल। नरेंद्र मोदी जी ने किसान हित के अंदर बहुत मजबूत फैसले लिए हैं, आज से नहीं ले रहे हैं, वो 2014 से जब से इस देश के प्रधानमंत्री बने हैं, उन्होंने किसान की मजबूती के लिए विभिन्न योजनाओं के माध्यम से लगातार उनको मजबूती की तरफ ले जाने का काम पहली बार नरेंद्र मोदी जी ने किया है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, चाहे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि है, चाहे किसानों को इरिगेशन के माध्यम से सब्सिडी दे करके उनको लाभ पहुँचाने की बात है, चाहे एमएसपी को डेढ़ गुना बढ़ाने की बात है। और इस बजट के अंदर जिस प्रकार से सेस लगा करके किसानों के लिए अलग एक अकाउंट बनाया गया, इससे इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ कुरुक्षेत्र से भाजपा के सांसद नायब सैनी, जो कह रहे थे कि ये बजट जो है वो किसानों के हित का है और जो अभी किसान आंदोलन चल रहा है उसमें राजनीतिक तत्व शामिल हैं। कैमरामैन आदित्य पांडे के साथ Varun Goyal, MH one prime, Delhi.